कृष्ण जन्माष्टमी आने वाली है और आज हम बनाने वाले हैं श्री कृष्ण का प्रिय प्रसाद भोग मेवा पाक। बहुत आसान है, बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर पैन में हम सबसे पहले डालेंगे दो चम्मच घी। मेवा पाक को आप अपने किसी भी मनपसंद ड्राई फ्रूट से बना सकते हैं, कोई फिक्स नहीं है कि यही ड्राई फ्रूट्स डालकर बनाने हैं। तो यहाँ पर घी गर्म हो चुका है, इसमें हम डाल रहे हैं आधा कप सूखा नारियल। इस छोटी कटोरी से एक कटोरी है। यहाँ पर आप चाहें तो ग्रेटेड नारियल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मेवा पाक में हम जो भी ड्राई फ्रूट इस्तेमाल करेंगे ना, उनको हल्का सा इस तरह से रोस्ट जरूर से कर लेंगे, इससे मेवा पाक का स्वाद और भी ज्यादा बढ़ जाता है। यहाँ पर पहले सूखा नारियल को एक से डेढ़ मिनट तक भूनने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ एक चौथाई कप बादाम और एक चौथाई कप यहाँ पे मैं काजू डाल रही हूँ। गैस की फ्लेम को लो मीडियम रखकर इन्हें हम चलाते हुए जो है दो से तीन मिनट तक भून लेंगे, जब तक कि ये हल्के से सुनहरे और थोड़े से क्रंची ना हो जाए। तो दोस्तों, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो जब तक ये भून रहे हैं तब तक आप मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाते हैं और आपका एक लाइक हमें बहुत ज्यादा मोटिवेट करता है। सो प्लीज लाइक जरूर से कर दें। तो यहाँ पे ड्राई फ्रूट जो है अच्छे से भुन चुके हैं, इन्हें अब हम पैन से बाहर निकाल लेंगे। पैन में थोड़ा बहुत घी अभी है, बस अभी हमें और घी डालने की जरूरत नहीं है। इसी में हम रोस्ट कर लेंगे मखाना को। यहाँ पर मखाना मैंने एक कप के करीब या एक मीडियम कटोरी को भर के लिया है। इसे भी हम लो फ्लेम पे तब तक भुनेंगे जब तक ये हल्का सा सुनहरा ना हो जाए, और जब तक ये सुनहरा होगा ना तब तक ये बहुत ही आसानी से इस तरह से हाथों से टूटने लगेगा। मतलब हाथों से इसे तोड़ेंगे ना तो बहुत ही आसानी से टूटेगा और इसका चूरा भी होने लगेगा। तो तब तक इसे हमें भून लेना है जब तक ये इस तरह से टूटने न लगे। यहाँ पे गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे थोड़ा सा और हिला डुला लेंगे क्योंकि पैन अभी गर्म है। बस उसके बाद इसे हम निकाल लेंगे एक प्लेट में, और थोड़ा सा जब ये ठंडा हो जाए ना तो बस इन्हें हमें दरदरा पीस लेना है। यहाँ पर हम सूखा नारियल और काजू बादाम को अलग पीसेंगे और मखाना को अलग पीसेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे पीस लेते हैं काजू बादाम और सूखा नारियल को, और उसके बाद मखाना को भी। मेवा पाक में ड्राई फ्रूट थोड़े से मोटे टुकड़ों में ही अच्छे लगते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने सभी को पीस कर तैयार कर लिया है। तो ये भी दरदरे, लेकिन अगर आप थोड़े से इसे मोटे टुकड़ों में पीसेंगे ना तो और ज़्यादा बेहतर रहेगा। चलिए अब बना लेते हैं हम पाग। तो यहाँ पे मैंने डाला डेढ़ कप चीनी और इसमें डाला आधा कप पानी। चीनी को अब घुलने देते हैं। गैस की फ्लेम यहाँ पे मीडियम हाई रख लेंगे हम। चीनी जब अच्छे से उबलना स्टार्ट हो जाए ना तो इसे हमें रुक रुक के चेक करते रहना है कि इसकी पाक जो है मेवा पाक बनाने के लिए परफेक्ट है कि नहीं है। इसकी पाक को चेक करने के लिए आप इसे अंगुलियों में लीजिए और इस तरह से देखिए कि ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा चिपचिपा है और इसकी मोटी तार बन रही है ना, तो मतलब कि ये परफेक्ट है। तो यहाँ पर हमारी पाक भी परफेक्ट बनकर तैयार हो चुकी है। यहाँ पे दिख नहीं रहा होगा कैमरे में। यहीं पर हम डाल देंगे तीन चार कुटे हुए इलायची और अब गैस की फ्लेम को यहाँ पे हमें बंद कर देना है। और अब इसमें हम डाल देंगे अपने ये पिसे हुए ड्राई फ्रूट। गैस की फ्लेम बंद रहने के बाद भी जब हम इसमें ड्राई फ्रूट डालेंगे ना तो कम से कम इसे दो मिनट तक हम इस तरह से चलाते हुए इसे मिक्स करेंगे। जो अभी इसका टेक्सचर पतला दिख रहा है ना तो बस दो मिनट में ये एकदम ठीक हो जाएगा। इसे हम लगातार इस तरह से चलाते रहेंगे तभी ये धीरे धीरे गाढ़ा होता जाएगा। तो इसे जिस बर्तन में हमें सेट करना है ना उसमें हम लगा लेंगे तेल। ध्यान रहे तेल लगाएंगे तो बहुत ही आसानी से ये निकलेगा।
इस तेल लगी हुई ट्रे में इसे हम ट्रांसफ़र कर लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये कितना ज़्यादा थिक हो चुका है पहले से, तो ये बिल्कुल सेट होने के लिए तैयार है। ट्रे में हम बिल्कुल इसे एक बराबर सब तरफ से फैला लेंगे। यहाँ पे मैंने इसको पूरी ट्रे में नहीं किया है क्योंकि ये ज़्यादा पतला हो जाता है, इसीलिए मैंने थोड़ी सी जगह यहाँ पे बची हुई छोड़ दी है। तो बस इसे इस तरह से सेट कर देंगे और चाहे तो इसके ऊपर थोड़े से ड्राई फ्रूट आप इस तरह से और लगा सकते हैं इसे सुंदर दिखने के लिए। और इस तरह से कटोरी से आप इसे दबा देंगे ना तो ये अच्छी तरह से इसमें फिक्स हो जाएंगे। इसे छोड़ देंगे हम 15 से 20 मिनट के लिए। यहाँ पे देखिए इसे मैंने ट्रे से निकालने का वीडियो नहीं ले पाया है, लेकिन ये बहुत ही आसानी से निकल गया है। तो इसे हम मनचाहे शेप में थोड़े से छोटे बड़े टुकड़ों में काट के तैयार कर लेंगे। ये देखिए बना है ना एकदम परफेक्ट मेवा पाग। तो वीडियो देख के आपको भी लगा होगा कि इसे बनाना बहुत आसान है और आप भी इसे बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। तो ये krishna janmashtami special mewa paak की रेसिपी अगर आपको पसंद आई है तो मेरे वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। श्री कृष्ण को अति प्रिय ये मेवा पाग इस जन्माष्टमी पे आप जरूर से बनाएं। इस श्री कृष्ण जन्माष्टमी की आपको ढेर सारी शुभकामनाएं। और मेरे चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।